मंसोर में 30 साल की एक मैला मेनाज भी धर्म परिवर्तन कर मिनाच्षी बन गई है मैला ने अपने दो बेटों के साथ सनातन धर्म अपनाया है बड़े बेटे का नया नाम लव और छोटे बेटे का नाम कूझ दिया गया है सनातनी बनने के बाद मैला ने काये कि 15 साल से वह मर मर कर जीवन जी रही थी आज ससुराल मायका सवी पक्षु से मुक्त ओ गई हूँ अब अपने बेटों के साथ सनातनी बनकर जीओंगी मंत्र जिले के दमनार की रहने वाली मैला फेनाज भी ने अपने दो बेटे फरान और फेजान के साथ सनातन धर्म अपनाया है बुद्वार देरशाम को कालखेत इस्तीत गायती मंदिर में वेदिक मंत्रो चरन के साथ मैला और उसके दोनों बेटों को दुद्दधई, शर्थ, गंगाजन, गोमुत्र, ओद, गोबर से सनान करवाया गया करीब देर गंट के चले मंत्रो चरन के बाद सभी का नाम करण किया गया है सनातन धर्म में वापसी करने वाली मेनाज भी को नया नाम मिनाक्षी मिला है जबकि बड़ा वेटे को फेरान खान को लव और फेजान खान को नया नाम कूश मिला है दुनों ने मा के साथ वीडिविदान से पूजा अर्चना की गई है और आर्तिकर्थ सनातन धर्म अपनाया है अब तक 45 लोगों की सनातनी बनने वाले चेतन सनातनी को देख रेक में तीनों की गरवापसी हुई है क्या नाम था पहले आप अब क्या नाम हो या पहले अपको दूनों बच्चे के साथ में हैं जी उन से बात किया अपनाया है मैं भच्च वाहती है बच्छों से बात करें थि एपनाय मेंने मेरेगों को इम उसमें उन्ष्णा में मारते है हुआ होवाले ने उसमें अवरत की कोई आट रखना उज्धत में होती वह पर और तो बहुत गलत तरीके सो बोलते हैं उन्हों आप अपार करतें वह लो कि आहां या नहीं हुआता है फुछ नहीं कुछ नहीं, हम्हा किसी को नहीं, किसी को नहीत है डाइवार है कै आप मेरे होगा है दो मेरे मेरी मर्जी सेदे कर रहा है देखे हमारा संगठान के कुछ मित्र है उन्हों लोगों ने मुझे संपर किया था यह जो महिला है इनको इनके ससराल में इनके पती के दुआरा बहुत प्रताडिक किया रहा है इनके साथ मार्पिट की जाती है और वहाँ पे इनको मान सम्मान नहीं मिल रहा था कई सालों से यह गुटन बरिया जिंदिगी बसर कर रहें थी और अब इनको यसा लगना लगा था कि मुझे इन सब को छोड़के और मुझे हिंदु धर्म अपनाना चाहिए चुकि इनके आस्ता थी यह देवता को भी मानते हैं मंदिरों पे पेले जाती रही है और एक प्रक् दोनों गवच्श के साथ में हैं पेले इनका नाम मेह था अब इनको नाम मिनाक्षी हो गया है और दोनों इनके जो बच्चे फरान और फैजान है उन दोनों का नाब लवकुश की. कि कितने लोगों को अभी तक देखे अब इनके पहले तक चुमालिस लोगों को मैं घरवापसी करवा चुपा हूँ और जिसमें से 49 महिला हैं और आज ये तीनों आएमें तो इसको मिलाकर 47 लोगों की घरवापसी अभी तक जो पिछले